हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज हम जानेंगे अगर आप भी अपने मोबाइल में कोई एप्लीकेशन डाउनलोड कर रहे हो और आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है your device is not compatible with this version, तो ये क्यों आ रहा है, इसको हम ठीक कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। देखिए, इसको ठीक करने के तीन चार तरीके हैं, पर ज़रूरी नहीं है कि आपके फ़ोन में ठीक हो जाएगा, पर एक बार आप ट्राई कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को अपडेट करना है। हो सकता है आपका फ़ोन अपडेट नहीं है, इसकी वजह से ये दिक्कत आ रही है। तो आपको अपने फ़ोन को अपडेट करना है और अपने प्ले स्टोर को अपडेट करना है। अगली चीज़ है, यहाँ पे आप जिस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर रहे हो, हो सकता है कि वो एप्लीकेशन आपके फ़ोन के लिए नहीं बना हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं वीवो ब्राउज़र डाउनलोड कर रहा हूँ, पर मेरा फ़ोन जो है वो है सैमसंग का, तो मेरे फ़ोन में वीवो ब्राउज़र काम नहीं करेगा, वीवो ब्राउज़र नहीं चलेगा, इसलिए यह मना कर रहा है कि your device is not compatible with this version. अगली चीज़ है, आप अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू कर दीजिए, यानी रीस्टार्ट कर दीजिए। इससे आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी और आपका जो एप्लीकेशन है वो डाउनलोड होने लग जाएगा। और चौथी और आखिरी चीज़ है कि आप प्ले स्टोर की जगह अपने फ़ोन में ए पी के डाउनलोड कर सकते हैं उस एप्लीकेशन का जिससे आप डाउनलोड कर रहे हैं, क्योंकि कभी-कभी प्ले स्टोर पे वो एप्लीकेशन होता तो है पर वो किसी भी फ़ोन में डाउनलोड नहीं होता है, तो आप उसका ए पी के इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको सिंपल क्रोम में जाना है, इसमें जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है उस एप्लीकेशन का नाम, जैसे कि वीवो ब्राउज़र करता हूँ मैं। फिर आपको करना है यहाँ पे ए पी के, तो ए पी के सर्च करिए और आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो ऐसे आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं अपने मोबाइल में। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, अगर आपका कोई सवाल है कमेंट करें।